तो चलिए दोस्तों बात करेंगे इस वीडियो में सीन कॉम फार्मूलेशन लिम्टेट के बारे में बहुत ही फेमस पैने श्टॉक है बहुत लोग इसमें इन्वेश्ट करते हैं फंडामेंटल तो इसका मैं कभी चेक नहीं किया हूं लेकिन टेक्निकली मैं आपनों को इसमें गाइड करते रहा हूं यह एसम के अभी भी सौट्टम के स्टेज वन में है तो इसको हम लोग देखेंगे कि यह कब बाहर आएगा इसका मैं आपनों को व्यू देने वाला हूं ठीक ना तो आप लोग देख लिएगा आज अगर हम लोग टेडिंग इसका देखेंगे डिलिवरी पोजिशन तीन बज़े तक का है अभी साड़े तीन बज़े तक का आपडेट नहीं किया है इन लोगों ने साथा तालीस लाग इकुटी से टेड हुगा है आज की डेट मे कि क्यों मोमिंटम आया है तो उसी का अपडेट है लास्ट उसके बाद एक टेडिंग विंडोग अपडेट था जो मैं आपनों को बताया था कि एक जनौरी से इसका टेडिंग विंडोग जाएगा जब तक कि इसका जो है रिजल्ट नहीं आ जाता तो यह दो तीन दिखने के लिए मिल रही है एक विकने साथ अपोर्चिंटी देखने के लिए मिल रही है यह सब इसका जो है सारा इसकोर यहां पर आपनों को दिख जाएगा अब सीधा सब चलिए मैं SM लिष्ट ओपन करता हूं SM लिष्ट में यह कब गया था सिन काम फर्मूले सम से नीचे जो कि लिवी निचे का यह 12 का कृसरी बार वन में 10 अपरेल को गया थीक है न में फो है तो देखने यहां पर जो सबसे पहले तइस में गया थाना वह दस अपरेल को गया था तबर गया तो आठ दिन के बाद दस अपरेल उन्हींजब कर आठ दिन के बाद रिमोव गया था इसके बाद भी समबर में गया था चौबीस नौबर को चौबीस नौबर के बाद टो फिर यह जो है लगबग लगबग पचीप्छिस धीन के बाद 20 धिन के बाद यह वापस आए क्योंकि दिसंबर में 19 кажete तो 19 Δिसम्बर तो 19 दिन तो यहीं होगया, और 24 को गया था तो 6 जडया था, तो मतलब 75 दिन के बाद रिमोग उगा अब फिर से जो गया है, शौना जो लेकिन में आटाइस दिसम्बर को, देखेत, 19 दिसम्बर को निकला, उसके बाद फिर से जो 28 दिसंबर को सौट टम के SM stage 1 में घुज गया ठीक है ना एट कर दिया गया अब ये कब निकलेगा तो आज से जो 28 तारिक से छाठमा टेडिंग सेशन जो रहेगा ना इसके लिए रिवीव का पिरियेड रहेगा उस दिन बाहर निकल जाएगा ये कोई जरूर नहीं छाठमा दिन तो अगर आप लोग यहां पे कलेंडर पे जाके देखो कि ना तो कलेंडर पे हम लोगा चाठमा दिन यही आ रहा है क्यांकि 28 को अगर हम भूलेंगे तो 28 29 दो दिन उधर हो गया और चार दिन एक सिले के चार दिन दर्शे छठमा दिन तो आज यह एसन लिष्ट से बाहर आ सकता है ऐसी संभावना है ठीके न तो इसको देख लिए क्योंकि मतलब इस्टोंग कारण है कि यह बाहर आ जाएगा चार पे भी बताऊंगा तो यह कैसे पता चलेगा तो यह तो कल वीडियो या तो बनाऊंगा या फिर आप लोग जो मेरा दूसरा वाला चैनल इसी चैनल के होम पर आप लोग जाओगे न तो आप लोगो सूपर स्टाक एडवाईजर इस तरह से करके एक चैनल मिलेगा उस चैनल को सस्क्राइब कर लिजेगा उस पर मैं डेली का लिष्ट का आपडेट देते रहता हूं डेली देता हूं कितने इस टोक हैं कितने बाहर हुए कि इतने अंदर हुए सब कुछ अपडेट तो उसको आप लोग सस्क्राइब कर लिजेगा वरना फिर कल अगर यह संग से बाहर आ जाए गा ही यहां पर यहां पर बाइक करने के लिए भी जाओगे तो यहां पर इन्वेस्टर केर में आपनों को दिखाएगा कि यह करना क्या है अब बहुत साई लोग इसे प्रॉफिट बुक कर रहा है तो ठीक है आपको अगर प्रॉफिट हो रहा है तो ठीक है बाकी अभी इसमें तेजी होगी मैं यह आपनों को क्लियर कर देता हूं मेरे साइट से जो संकेत मिल रहा है वह अठारो उननीस रुपे तक का या फिर कहलें कि उननीस रुपे से लेके 21 रुपे तक का इसमें आने वाले समय में भी हम लोगों को टार्गेट मिल सकता है जब तक कि यह 14 रुपे याद रहे हैं जब तक कि यह 14 रुपे 50 पैसे या 60 पैसे कहलें हम लोग कि उपर उपर टेट कर रहा है तब तक तो कोई टेंसन नहीं है बिल्कुल टेंसन फ्री रही है आप लोग जब रुपे 60 पैसे के नीचे आएगा तब थोड़ा सा दिक्कत हो सकता है इसमें कि रावट हो जाएगी लेकिन इस्टॉप लोग 12 रुपे का इसमें फालो करेंगे 11 रुपे 80 पैसे की नीचे का आप लोग इसमें इस्टॉप लोग फालो कर सकते हैं या फिर जहां से लोग बन से के नीचे जाता है डेली केंडल क्लोच करता है 14 रुपे 60 पैसे के नीचे तो आप छोटा सा इस्टॉप लोग से ले सकते हैं नहीं तो फिर नेक्स्ट इस्टॉप लोग यह बनेगा सीधा 12 रुपे के प्राइज पे तो देख लिजेगा आपको कौन सुटेबल बैरता है 12 रुपे वाला 14 रुपे 60 पैसे वाला टार्गेट अभी भी यह देगा 19 रुपे से लेके 21 रुपे तक का तो देख लिजेगा आगे भी गाइड करते रहूंगा सभी लोग से निवेदन है चैनल को सस्क्राइब कर लिजेगा और वीडियो को लाइक कर दीजेगा बेल आइ अगले वीडियो में